गैस चूला तो हम सभी के घर में होता है, कई वार होता है कि जब हम ओईली चीजे बना लेते हैं, तो गैस की जाली इस तरह से बंद हो जाती है, जिसके कुछ शेद खुले हुए होते हैं और कुछ बंद हो जाते हैं, या कभी-कभी गैस की लोग बहुत कम आती है, या फिर प सबसे पहले हम इस तरह की fruit वाली stick लेंगे और उससे सारे hole को open कर लेंगे। अगर आपके पास stick नहीं है तो आप कोई भी सुई धागे वाली सुई ले सकते हो और उससे सारे hole को open कर सकते हो। Hello everyone, you are welcome in my YouTube channel latest recipes at Sonam. सारे stick को हम निकाल देंगे और जाली में लगा देंगे bite वाला toothpaste अब हम एक खराब teeth प्रस लेंगे और उससे चारो तरफ जाली पे हम paste को अच्छी तरह से रफ कर देंगे। बाहर की side भी हम paste को लगा देंगे चारो तरफ हम इसको करीब 2 मिनिट तक रफ करेंगे और फिर डाल देंगे आदा चमच मीठा सोडा, मीठा सोडा अगर आपके पास नहीं है तो इनो भी डाल सकते हो और आदा चमच इसमें हम डाल देंगे detergent powder आदा गिलास हम इसमें डालेंगे एक तम गरम पानी और करीब आदा घंटे के लिए इसको हम ढखकर ऐसे ही छोड़ देंगे लेकिन आदा घंटे के बीच में हम बीच बीच में ब्रस से इस पानी को इस तरह से हिला देंगे और आदा घंटे बाद देखिए हमारी जाली कितने अच्छे से साफ हो गई है इसे हम थोड़ा सा और रफ कर देंगे अगर आपको लगता है कि किसी छेद में पेश्ट भरा रह गया है तो आप उसको भी इस तरह इस्टिक से निकाल दें यह देखिए कितने अच्छे से हमारी जाली साफ हो गई है इसे हम थोड़ी देर के लिए सुखा लेंगे जिससे कि इन छेदों में जो पानी भर गया है वो निकल जाए और अब हम इसे गैस पर रख कर चला के देखते हैं इसी तरह की आसान और रेसिपी देखने के लिए लेटेस्ट रेसिपी एट सुनम चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की एक आसान सी टिप्स और टेस्टी सी रेसिपी के साथ